नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JJN News में और आपके साथ मैं हूं Nisha Upreti. क्या आपने कभी किसी को एक बोरी गेहूं के लिए गोली खाते हुए देखा है या कभी एलपीजी गैस बड़े-बड़े गुब्बारों में भरी हुई देखी है? अगर नहीं देखी तो इसके लिए आपको ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये हालत है हमारे पड़ोसी दोस्त देश की। जी हाँ, आपने सही सुना, दोस्त देश। अब हमने तो हमेशा से ही pakistan के आगे दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, लेकिन pakistan ही है जो हर बार अपना हाथ आगे बढ़ाने से बचता है। और आज pakistan के ऐसे हालात हो गए हैं कि pakistan को पूरी दुनिया में हर कोई ट्रोल तक कर रहा है और करे भी क्यों ना, कभी-कभी तो लगता है कि जैसे pakistan की गवर्नमेंट और वहां की मिलिट्री चाहती है कि उन्हें ट्रोल करते रहें, जिससे कोई ये ना भूल जाए कि pakistan जैसा भी एक देश है। न जाने कितनी बार pakistan के सामने भारत ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, लेकिन पता नहीं क्यों फिर भी pakistan को ऐसा लगता है कि उनका सबसे बड़ा दुश्मन भारत है, जिस वजह से हमेशा pakistan किसी ऐसे देश की मदद लेता रहता है जो सिर्फ उसका फायदा उठाने आया है। अब आप चीन का ही एग्जाम्पल ले लीजिए। चीन आया pakistan के पास, उसने कहा मैं तुम्हारे लिए रोड्स बनाऊंगा, पोर्ट्स बनाऊंगा, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करूंगा, और pakistan खुश हो गया। लेकिन उसके बाद चीन का डेवलपमेंट कॉस्ट देखकर pakistan हक्का बक्का रह गया और आज तक चीन का लोन नहीं चुका पाया है। और इसका तो फिर एक ही समाधान हो सकता है कि pakistan चीन को अपनी सॉवरेन टेरिटरी का फुल कंट्रोल दे दे, जिससे चीन को अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में मदद मिल सके और वो भारत को स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से घेर ले। लेकिन इस पूरी जियोपॉलिटिक्स ने सबसे ज्यादा पाकिस्तानी नागरिकों की जिंदगी में असर पड़ा है। इस पूरी जियोपॉलिटिक्स की वजह से pakistan की करेंसी पिछले कुछ समय में 30% से ज्यादा गिर चुकी है, जिस वजह से pakistan में हर चीज दिन पर दिन महंगी होती जा रही है, जिसका सीधा असर पड़ रहा है pakistan की आवाम पर। और ऐसा नहीं है कि pakistan में हर कोई गरीब है, बल्कि जिस किसी इंसान का सरकार से कोई ताल्लुक है वो तो अमीर है। और ऐसा सिर्फ अभी नहीं है, बल्कि जब से pakistan आज़ाद हुआ है तब से ये अमीर गरीब रेशियो चलता आ रहा है। pakistan की सरकार में मौजूद लोग तो हमेशा से ही अरबपति रहे हैं, फिर चाहे वो भुट्टो हो या नवाज शरीफ या फिर इमरान खान, सब अरबपति हैं। और ऐसा नहीं है कि ये बात pakistan के लोगों से छुपी है, भाई वो भी देख रहे हैं कि एक जगह जहां उनके खाने के लाले पड़े हुए हैं, वहीं उनके पॉलिटिशियंस और मिलिट्री लीडर बड़ी-बड़ी गाड़ियों में घूम रहे हैं, 5 स्टार होटल्स में खाना खा रहे हैं, जिस वजह से वहां के लोगों में अपनी ही सरकार के खिलाफ बहुत आक्रोश है। यहां तक कि pakistan के न्यूज चैनल्स भी अब इस बात पर प्रकाश डाल रहे हैं कि हाँ भाई, इनइक्वालिटी तो pakistan में है और वो भी भारत के लीडर्स की सराहना कर रहे हैं। एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने तो ये भी कहा था कि वो बिपिन रावत की रिस्पेक्ट करते हैं कि भारत जैसे देश के डिफेंस लीडर होने के बावजूद बिपिन रावत दिल्ली में एक थ्री बी एच के अपार्टमेंट में रहते थे, जहां उनके खुद के मिलिट्री लीडर का अपना खुद का महल जैसा घर था।
और फिर ऐसे में चीन का घुसना और दिक्कतें पैदा कर रहा है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि pakistan चीन का कर्जा नहीं चुका पा रहा है, जिसके चलते pakistan और चीन के बीच एक समझौता हुआ था कि चीन अपने कुछ नागरिक जो मुख्य रूप से इंजीनियर्स हैं उनके लिए एक रहने की जगह का निर्माण कर रहा है। और जैसे ही वहां चीनी लोग रहने आए, आसपास के बलोच लोगों ने उन चीनियों को डराना धमकाना शुरू कर दिया था। तो इससे ये तो साफ हो गया है कि pakistan लोग pakistan की नीतियों से सहमत नहीं है और इस वजह से ही pakistan की आवाम से अभी एक ही आवाज आ रही है और वो है भारत। pakistan की आवाम ये मानने लगी है कि अगर कोई देश उनकी मूल अधिकारों को उनको दे सकता है, उनको दो वक्त की रोटी दे सकता है, तो वो देश है सिर्फ भारत। पूरे pakistan में कई जगह लोग भारत के साथ जुड़ना चाह रहे हैं और अगर ऐसा हुआ तो ये एक ऐतिहासिक खड़ी होगी। ऐसे में जो कुछ भी हो, भारत इन सब चीजों पर अपने आप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने देता है। भारत ने पहले भी दोस्ती के टोकन रूप में pakistan की मदद करी है और आज भी भारत pakistan की मदद कर रहा है। और pakistan ही इकलौता ऐसा देश नहीं है जिसकी मदद भारत निस्वार्थ भाव के साथ करता है, बल्कि आज तक भारत कई देशों की मदद कर चुका है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि turkey में संकट आने के बाद भारत सबसे पहले मदद करने वाले देशों में से एक था। और शायद आप सभी को ये पता हो ही होगा कि turkey हमेशा से ही भारत के खिलाफ रहा है, या यूं कह लीजिए कि हमेशा से pakistan के साथ रहा है। यहां तक कि pakistan की कश्मीर में मदद करने के लिए turkey ने कई जवान turkey लड़के pakistan को भेजे हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि कश्मीर से जिन लोगों को मिलिट्री बनाने के लिए मैनिपुलेट किया जाता था उनको भी turkey ले जाया जाता है, जिससे वो उन कश्मीरियों को ब्रेन वॉश कर सके। यहाँ तक कि turkey ने हमेशा कश्मीर का मुद्दा यूएन में उठाया, यहाँ तक कि यूएनजीए में भी turkey के राष्ट्रपति ने कश्मीर का मुद्दा उठाया है। लेकिन क्या आपको पता है क्यों? क्योंकि turkey और pakistan की बहुत अच्छी दोस्ती है, बिल्कुल भाई जैसे हैं ये दोनों देश। लेकिन इसका जवाब भारत ने कैसे दिया? तो भारत ने इसका जवाब दिया turkey की मदद करके। जी हाँ, मदद करके। और इससे अच्छी बात क्या हो सकती है, इससे अच्छा मैसेज क्या हो सकता है turkey को और पूरी दुनिया को ये दिखाने के लिए कि ये है हमारी संस्कृति, इसलिए है भारत महान, ये है वसुधैव कुटुंबकम का असली मतलब। जैसे ही ये खबर आई कि turkey में भूकंप आया है, सबसे पहले मदद करने को भारत पहुंचा। और जब भारत की भेजी हुई एनडीआरएफ की टीम 3300 से ज्यादा लोगों को मेडिकल असिस्टेंस देकर हजारों को रेस्क्यू करके वापस घर आई, तो इस कहानी की किस्से बाहर आ रहे हैं। हमारी एनडीआरएफ की टीम अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही है कि कैसे भारत का झंडा देखने के बाद turkey के लोगों की आंखों में उम्मीद की किरण दिखी थी। और ये बात सिर्फ हमारी एनडीआरएफ नहीं बोल रही, बल्कि ये कोई भारतीय सरकार की पब्लिसिटी का स्टंट भी नहीं है, बल्कि पूरे turkey में भी भारत और भारत की एनडीआरएफ की वाहवाही हो रही है।
सात फरवरी को टर्किश एम्बेसडर फीरट सुनेल ने अपने एक ट्वीट के जरिए अपना आभार व्यक्त किया। उन्होंने लिखा कि दोस्त शब्द हिंदी में भी इस्तेमाल होता है और turkey भाषा में भी, और ये करके भारत ने दोनों देशों की दोस्ती की तरफ एक कदम उठाया है। भारत ने फिर दुनिया को दिखाया है कि क्यों भारत का झंडा सिर्फ एक झंडा नहीं है, बल्कि जरूरतमंद लोगों के लिए आस की किरण भी है। शायद आप लोगों को याद तो होगा ही, यूक्रेन रूस वॉर के बीच जब कई देशों के नागरिक यूक्रेन में फंसे हुए थे, तब लोग भारत का झंडा बसों की छत पर लगाकर बॉर्डर क्रॉस कर रहे थे, क्योंकि उन्हें भी पता था कि भारत का झंडा देख यूक्रेन और रूस दोनों की फोर्सेस फायरिंग रोक दे रही हैं। क्यों? क्योंकि ये है भारत के झंडे की शक्ति, ये है भारत। और हर भारतीय को अपने देश पर नाज है कि जरूरत के वक्त हमारा देश ही है जो सबसे पहले किसी की मदद के लिए हाथ बढ़ाता है। तो आज की हमारे इस खास रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। JJN आपके लिए ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता है, तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और देखते रहें JJN News. नमस्कार।